कहते हैं प्यार में पड़ा व्यक्ति एक अंधे इंसान के बराबर होता है। उसे अपने प्यार और प्रेमी के अलावा दुनिया में कुछ भी दिखाई नहीं देता। लेकिन कभी-कभी इस प्यार की कीमत लोगों को अपनी या अपनों की जान देकर चुकानी पड़ती है। दरअसल इस खबर में हम प्यार की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये खबर हत्या के साथ-साथ कहीं ना कहीं प्यार से भी जुड़ी हुई है। मामला उत्तर प्रदेश के Bulandshahr का है, जहां एक नाबालिग की हत्या मामले में पुलिस एक चौंकाने वाला खुलासा किया है, जिसे जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। दरअसल मामला Bulandshahr के थाना पहासू के ग्राम नगला जगत का है, जहां कुछ दिनों पहले पुलिस को एक व्यक्ति द्वारा सूचना दी गई कि उसकी बेटी सुबह चारा लेने खेतों में गई थी, लेकिन जब वापस नहीं आई तब उसकी तलाश की गई तो एक मक्के के खेत में उसका शव मिला। वहीं परिजनों द्वारा दिए गए तहरीर के बाद घटना का खुलासा करने के लिए स्वाट टीम और थाना पहासू पुलिस जांच में जुट गई। वहीं जांच के बाद पुलिस ने घटना का खुलासा करते हुए बताया कि जांच के दौरान शक के आधार पर राहुल नाम के एक युवक को गिरफ्तार किया था, जिसने नाबालिग बच्ची की गला रेत कर हत्या की थी। वहीं गिरफ्तारी के बाद पूछताछ में आरोपी राहुल ने बताया कि मृतका की मां से उसका प्रेम प्रसंग था और बच्ची प्यार में दखल दे रही थी। मृतका की मां के प्रेमी यानी आरोपी राहुल ने उसे मौत के घाट उतार दिया।
ये परसों नगला जगत थाना पहासू में एक तेरह साल की बच्ची की बॉडी एक खेत में मिली थी। इस घटना के अनावरण के लिए एसओजी थाना पहासू, थाना सलेमपुर की टीमों को लगाया गया था, जिनके द्वारा इस घटना का सफल अनावरण करते हुए इसमें जो अभियुक्त है राहुल, उसकी आज गिरफ्तारी की गई है। पूछताछ में यह बात प्रकाश में आई कि राहुल और मृतका जो बच्ची है उसकी मां के बीच में अवैध संबंध थे और ये दोनों साथ में भाग जाना चाहते थे, बट मृतका की मां यह इंसिस्ट करती थी कि वो अपनी बच्ची को साथ में लेकर के जाएगी। राहुल को ये एक बाधा के रूप में दिखता था और उसे ये लगा कि यदि ये बच्ची रास्ते से हट जाएगी तो ये दोनों आपस में यहाँ से भाग जाएंगे और इसको कोई बाधा भी नहीं उत्पन्न होगी। इसी कारण से इसने इसकी हत्या कर दी।
वहीं घटना को लेकर एसएसपी ने एक और बड़ा खुलासा करते हुए बताया कि बच्ची का शव जब पुलिस ने अपने कब्जे में लिया था तो बच्ची के हाथ में लंबे बाल मिले थे, जिनको जांच करने के लिए भेज दिया गया है। वो बाल किसके हैं उसके बारे में जल्द पता चल जाएगा, क्योंकि इस पूरे मामले में पुलिस को अब बच्ची की मां पर भी शक है। बहरहाल आप इस खबर को लेकर क्या कुछ सोचते हैं हमें जरूर बताएं। Punjab Kesari टीवी के लिए Bulandshahr से वरुण शर्मा की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।